इस तरीके से शुलाश्ट रिपोस आगे बढ़े थे और उन्होंने जो आजादी हम लोगों को दिलाई है जो संधर्श उन्होंने किया हम इस मीटिंग में ये संकल्प लेते हैं कि कुछ भी हो जाए चाहे खुरून देना पड़े या सरकटाना पड़े जो आजादी हमको मिल पड़े है वो आजादी हम खोने नहीं देंगे उसको हज़ी है और यहां बंगाल कई वार आना होता है और मैं बार बार आगर भी ये सुचता हूं कि क्या है इस मिट्टी में दौर कोई भी रहा हो हमेशा बंगाल ने इस डेश को और इस दुनिया को एक से एक बहतरीन लोग लिये हैं अभी जब फिर से देश को गौर्वानवित होने का मौका मिला तो वो अफसर भी आपी के बंगाल से जे एन्यू के एक स्टूडेंट ने नोबल पुरुसकार जीत कर हम दोगों को दिलवाने का काम किया वो गौरत मह्शूश कर देंगे आप शुरू से लेकर के आज तक देख लिचे किसी दी दौर को उठा करके देख लिचे पावर सत्ता जब जब बंगाल में अपना नाप हसाती है तो बुरी तरह से उलत है चाहे जब बंगाल का विभाजन करने का प्लान रहा हो अंग्रेज का या फिर जे एनियू पर हमला करने का प्लान रहा हो अंग्रेजों के चाप दूसों का हर बार कोई ना कोई बंगाली उनके सामने आ करके खाड़ा हो जाता है चाहे उस दौर के रविद्ना टैगोर हो सुवासचंद्र बोश हो खुदिराम बोश हो या आज की ऐसी खोश हो यह बात हम दोगों को सोचने पर मजबूर जरूर करता है कि क्या है उस मिट्टी में तो हम लिहार में पैदा होगे हैं बंगाल से अपना लीनियस ढूनना शुरू कर दे हैं और आप सब जानते हैं हिंदोस्तान का इतिहास की लिहार भी बंगाल का हिस्सा था और आज हम जि इन मुस्किल चीजों का सामना कर रहे हैं उसमें हमको लगता है कि बंगाल की एक एहम भूनी का है अभी हमारे पहले के सारे स्पीकर में अपने पूरे भाशन में अपना समय जहां सबसे ज्यादा दिया है वो एरिया है NPR, NRC और CAA का और मैं बंगाल के कॉंटेक्स्ट में इस बात को इसलिए रखना चाहता हूं कि आसाम में NRC की मान बहुत पुरानी है जब नए सिरे से NRC की बहस देश में शुरू हुई तो देश को बहुत बाद में पता चला बंगाल पहले ये इलम हो गया था कि ये माजरा क्या है और देखिए कि बंगाल से जो बिरोध होना शुरू हुआ उसी बिरोध का नतीजा है कि इनको पूरे देश में NPR और NRC करने से पहले CAA अगर आसाम में जो 19 लाख लोग बाहर हुए हैं उसमें से 15 लाख लोग गयार मुसल्मान नहीं होते तो देश में आज CAA पर कोई बहस नहीं को रहा होता है क्योंकि यहां पे कुछ पुराने एक भी मौजूद से चले गए है नागरित्ता समसोधन कानून 2003 में पास कर दिया गया था मैं आप पोजिशन पे कोई ब्लेम नहीं करना चाहता हूं हारे को कितना हराएंगे लेकिन इस सवाल जरू हो देशिवा है जब 2003 निया नागरित्ता समसोधन पेश हो रहा था तो यह आप पोजिशन क्यों नहीं हुआ अगर यह आप पोजिशन 2003 में हो गया होता तो आज 2020 में यह संगट निशी चेन थे हो और यह बहुत बारा सवाल है दोजार ती में जो कानून पास किया गया उसमें ही पूरे देश में एनार्सी कैसे लागों की जाएगी उसके नियमों को सामिल कर दिया गया और यह बात असपस्ट कर दी गई कि पहले अस्तर पर फस्ट स्टेज में इल्म दियार होगा जन दन्ना से अलग सेंसस से अलग फूरे देश में जन संगिया रजिस्टर तयार किया गया है मतलब कि एनपियार के अंडे से ही एनार्सी की मुर्गी निकलेगी और एनपियार जो होगा उसका जो देटा होगा उस देटा को सर्तारी कर्णचारी अपने दसकन में ले जाएंगे फिर डाउट्फूल सिपिजन की लिस्ट तयार करेंगे और डाउट्फूल सिपिजन जो होगे तब जाकरके उनसे डॉक्मेंट माना जाएगा उनको नोडिस भी जा जाएगा तब कागज की बारी आते हैं और जिनके पास एप्रोप्लियेट पेपर नहीं होगा उनका नाम फाइनल एनार्सी की लिस्ट से बाहर करने जाएगा मतलब अगर NPR होता है तब एनार्सी अपने आप हो जाएगा चंदरकांता शीरियल आप लोग लेखे हैं चंदरकांता शीरियल में एक करेक्टर होता है क्रूर सी उसके पास ये पावर होता है कि वो जिसका चाहे उसका रूप इजारन कर सकता है उसको अयार बोल रही है हमारी सर्थार नी हमारे साथ अयारी करनी है वो हमको ये नहीं बता रही है कि NPR अपने आप इनार्सी का रुप धारी करने का और जो लोग इनार्सी के फाइनल लिस्ट में आएंगे उनको एक national identity कार्ड दिया जाएगा अब बीच में BJP चली गए UPA के सरकार बनी बांपन की उसमें वरी भूमिकार की उसके बाद NPR के प्रोसेस को रोक दिया गया और पूरे देश में लोगों ने ये कहा कि आधार काट करवाएंगे आधार नंबर जारी किया गया वही सारे तर्क आज NPR के लिए भी दिये जा रहे हैं जो सारे तर्क आधार के लिए दिये गरते हैं कि एक आधार नंबर जारी होगा करप्शन नहीं होगा बेनिफिट जो है डाइरेक्ट लोगों के अकाउंट में पहुंचाया जाएगा जो घुसपैठिये हैं उनकी पहचान की जा सके कि किसी के बदले कोई और जो है सर्दारी लाव नहीं ले पाएगा क्योंकि आख का रेटीना रहेगा सर्दार के पास यह सारे तर्क दिये गरते हैं आज भी वही तर्क दिये जा रहे हैं कि घुसपैठियों की भहचान होगी घुसपैठियों को बाहर किया जाएगा तो इस देश के जो नौजवान है जब घुसपैठियों बाहर हो जाएगे तो उनको रोजडार दिया जाएगा वही तर्क है जो नोटबंदी के वक्त दिया गया था कि नोटबंदी हो जाएगी सारा काला धंजमा हो जाएगा, आपके खाते में 15 रुपया पहुंच जाएगा, आतंक बाद की कमर तूट जाएगी। आतंक बाद का तो ऐसा कमर तूट गया है कि पुलीश ऑफिसर से आतंक बादियों को लिफ्ट लेना पड़ों। एक पुलिस ओफिसर ही आतंकवारियों को दिल्ली रेकर के आ रहे हैं, फुलवामा में के आतंकवार की कमर टूट गई थी, ये टूटी हुई कमर से हमारे देश के सहतर जवानों को शहीर कर गई, इसको सोचिये, अभी फिर वही तर्क दिया जा रहा है, तो पूरा मामला घू के इसे हो गया, बवार के इसे हो गया, युद्ध दो 1857 में अंग्रेजों के खिलाफ शुरू हुई, सिपाही बिद्रो हुआ था, जिसको पर्थम सुपंतरता संगराम दहा गया, वो युद्ध सिपाही के बैरकों से शुरू हुआ था, और आज के जो ये अंग्रेज हैं, इनके खिलाफ युद्ध इनवस्टी के होस्टलों से शुरू हुआ था, लेकिन इस लडाई में जैसे बंग भंग आंदोलन ने एक बड़ा मोर दिया था, उसी करिके से एनार्सी का मनसुवा जो है अमित्साह का, मुगेली लाल के सपने, उसको चकना चूड करने का, या य पंगाल ने किया है, यह फसके, जब इनको लगा कि 19 लाख में से 15 लाख लोग गया मुस्लिम हैं, तो पूरे पंगाल में अगर एनार्सी होगा, तो कितने कड़ोग लोग होग है, थोड़ा सा भी जिसको इतियास का जानकाली होगा, वो आसानी से इस बात को बता देगा है, कि बांगला देश का जो मुक्ति संग्राम था, बने प्यमाने के लोग भारत आये, उससे पहले 1947 में भी जब भारत का विवाजन हुआ, तो मुसल्मान आये नहीं थे, मुसल्मान गये थे, गये मुसल्मान भारत आये थे, यही हिस्त्री है, जब दंगे होने शुलू हो गये और दंगे भयानक रूप से देश के दो इलाकों में भड़गाए गये, एक हमारा जो पश्मी इलाका है पंजाब का, और एक जो हमारा पूर्वी इलाका है बंगाल का, भयानक साम्परदाइक दंगे हो गये थे, और याद कीजिए कि गान्धी जी को नौा खली आना करा था तब जाकर के इस इलाके में लंगलाशांत हुआ था, और जब वो यहां से लौट करके गये, तो उनको पंजाब पहुचना था, दिल्ली की हालत इतनी खराब थी, तो इवो दिल्ली में रुखना परा और अन्पता गोट से के हाथो, गान्धी को अपनी जान बचानी परी, अपनी जान देनी परी इस देश को बचाने के लिए, ये इतिहास है इस देश का, उसी धाव को ये कुरेदना चाहते हैं, कहते हैं, जहां आपका जख्ध हो, कोई अगर आपको परिशान करना चाहता है, तो बार बार वो वही पे तीर चलाएगा, इनको मालूम है, कि पार् इसी गिए जब भी पावर में आते हैं, जब भी सक्ता में आते हैं, हमारे उस घाव को ये खुरेदने का थाम करते हैं, यह जो तर्क दिया जा रहा है, कि नहीं भाई, हम तो जो हिंदू, सीख, बौध, क्रिश्चान, असे ही बोलता हैं ना मुटा भाई, हिंदू, सीख, इसे ही बोलता है, इसे लगता है, इसे पहाणा पर रहा हो, एक, दो, ती, यह महर शब्दे हैं, यह महर शब्दे हैं, हम इंसान हैं, हम नंबर हैं, क्या आप हमको नंबर से ज्यादा कुछ नहीं समझते हैं, हम इंसान हैं, जब आप हमारे जखन को कुरेटते हैं, तो आप आपको एहसास भी नहीं है कि आप बोल क्या रहे हैं आप हमको फिर से इस देश को इतिहास के किस मोहने पर ले जाकर के ख़ड़ा करना चाहते हैं पूछिए पूछिए जिनको अपना घरवार छोड़ना पड़ा जिनके परिवार के दुगों के साथ बलातकार हुए पूछिए कि अपना गाओ छोड़ करके चाहे 1947 में लोग भारत आये हों या फिर नब्वे में कश्मीर के पंडितों को अपना घर बार छोड़ना पड़ा हुए घर छोड़ना पड़ा दर्दनाथ होता है हर कोई अपने बच्पन को लेकर के नोस्तेल्जी खोड़ा है और क्या मिला रिफ्यूजी की तरह आये रहने के लिए जगा नहीं और जो यहां से छोड़ मिरके भी गए उनको भी क्या मिल गया आज भी क्या बोलते हैं पाकिस्तान में उनको मुझा ही क्या बोलते हैं महाज यह कह रहे हैं कि न जी पाखिस्तान, अफगानिस्तान और बांगला देश में जो धार्मिक परतार्ना के शिकार हुएं हम उनको नागरिक्ता देना चाहते हैं हम किसी की नागरिक्ता लेना नहीं चाहते हैं जूट बोलते हैं साप साप जूट बोलते हैं अगर आप नागरिक करता संसोधन कानून है उसी में यह बात लिखती गई होगी असल मामला करें मामला यह है कि 19 लाख में से 15 लाख जो गयर मुसल्मान आए हैं आगे बंगाल का चुनाव है वो जो है न आपका अधिलिक गोस उसको मुखमंत्री बनने गामन है इसलिए काय के बूर में वो सोना न है तो यह हुदू मुसल्मान करने के यह सब काम कर रहे हैं यहां पर हर लोके पर आप देखिये भाई मुद्ध में तो कई बार सोचता हूं काली है कलगत्ता की यह हम लोग मतलब ऐसे ही खेलते धूपते गाते थे दुनिया का सबसे मश्रूर तुर्णापुजा होता है बं कि इसके पीछे साजिस क्या है यह वो धर्ती है जहां रभी प्राट टैगोर पैदा हुए टैगोर कहते हैं सब आओ इंदू आओ मुसल्मान आओ सिक्खा और मिसाई आओ एरोपिय आओ पार्सी आओ सब आओ सब मिल करके भारत को बना एक बंगा में उनकी बड़ी मश्रू कविता है यह यह क्यों हुआ और कैसे हुआ बंगाल में कैसे जो है बंगाल एक ऐसा समाज है जब महलाओं को सबसे आगे रखा जाए तो राम जी बिना सिता जी के कैसे बोले जा रहे हैं सिता राम होगा राम जान की होगा अकिले राम जी क्यों बोले जा रहे हैं तब पता कि अच्छा हिंदू मुशल्मान करने की तेकारा होगी है इस राज चुनी और उस हिंदू मुशल्मान को करने में एनर्सी घोल बराईन को मदद करने वाला थी, खेला उल्टा पड़ गया, चुबा जाली में गया आटा खाने के लिए चुहेदानी में फस गया, जब इस यह तो आसाम मेस का बिरोधाना शुरू हो गया, क्योंकि आसाम का मान बंगाल की मान से ठीक अपोजित है, वो तो कह रहे हैं कि हम किसी को नहीं रहने देंगे, यह कह रहे हैं न असाम के लोग, वो यह नहीं कह रहे हैं कि सिर्फ मुसल्मान को भगा पता, वो तो कहीं रहे हैं और बार बार कह रहें कि बंगालियों को भी बता हो उनका पुरा आंडाउल आंदोने ही इसी सवाल पर है तो इनको देश करना इधिहास पता है न भूगल पता है तो ये उस आग में हाथ डालने की कोशिश नहीं करते जो आग ये भरकेगी नफरत की आग ये भरकाई जाएग तो हर किसी का मकान उसके जड़ में आ सकता है आप देख लीजिए कि CAA ये किसलिए लेकर के आये हैं ताकि हिंदूओं को कन्फ्यूज किया जा सके कि भाई तुम जिन्दा मत करो नर्सी जब होगा ना तो तुम CAA के तहट आ जाना तुमको नागरिक्ता देतेंगे लेकिन एक बातों नहीं बोलता है जो बात हम आपको बताते हैं कि CAA के तरह तहर अगर हिंदू, विख्यू, Sпервых, बोज, पुन्ध ताह लेएं तो पहले यहिमानेंगे कि हम सरनाथी है और सरनाथी होने का मतलब क्या होता है कि आप नागरिक नहीं है और जब आप नागरिक नहीं है तो सबसे पहले आपको अपना fundamental right छोड़ना परेगा अपना voting right आपको छोड़ना परेगा और जिस घर में आप नहीं रहेंगे जो घर मान लीजिए कि आपके पुड़कों का घर है उस घर का आपको काज़ दिखाना पड़ेगा यह तो पुछे का ना कि आप अगर 47 के बाद आए हैं तो जमीन जो है जिस पर आपका घर बना हुआ है इस पर कब्जा आपका 1936 से कैसे है मालकुजारी भरते थे न तो महच मान विये गलती के चलते काज़ की छोटी मोटी गलती के चलते गलती भी कैसा मेरा नाम कहिया है और मेरे सभी सर्टिफिकेट पे इस पर दिंग अलग रहा है इस अब के साथ होता होगा किसी सर्टिफिकेट पे मोहमद लिख देगा अरे सर्कारी बाभू के मूड पे निर्भर करता है वो सकता है कि उस दिन पत्री से जगरा हो गया वैसा की रिटेज होगा जल्दी जल्दी ने जो है मोहमद लिख दिया इस छोटी सी गलती के चलते लोगों का नाम आसाम में न हो गया आधर धूसरा को पीरा से नाम का अंगरी Ç report शुczenie है ». इस कैसे हो सकता है कि जीश कभी को सहित काजमी का पुरसकाह मिला हो उसके परिवार के लोगों का नाम का झार गया है ऐसा कैसे हो गया और यह मैं अंप jo Salam कोना के बादों ने को नहीं को पर गजी है ऐसा कैसे हो गया कि जो देश की सेवा कर रहे जे बॉटर पे उनके पडिवार के लोगों का नाम गया कर दिया, छोड़ दिजिए, देश के पूर्व राष्टपती के पडिवार के लोगों का नाम बाहर कर दिया गया, यह हुआ है अनरसी में, कागज की स्थिति क्या है इस द कितना परसंट लोग है। पहले तो यह बताईए कि आपता बर्थ डेट कितना ओरिजिनल है। तो इन कितना ओरिजिनल है। जो मस्तर सहाब लिख दिये इस्कूल में अडिमिशन कराते वक्त वही आपको बर्थ डेट हो गया। हम मार्च में पैदा हुए। मेरा बर्थ डेट से के जनवरी में हैं। जब हपी बर्थ डेट ये आना शुरू हताँ है युड़ेशुट के तर्यार आता ह। कि नहीं नहीं, तो नकली बाला है। मेरे भाई के... छोटे भाई के... सर्टिफिकेट में मेरे पिताजी का नाम vaygata vaaghan tae HT लेकिन आप ये तो कही दिए कि कागज हम घर में नहीं बना हैं अब आशिया प्रमानपत्र आप अपने घर में बनाते हैं इसी देशल सेटिफिकेट बर्च सेटिफिकेट वोटर आईडी पास्पोर्ट अरे घर में भी लोग बनाता है लेकिन उन्दों नीरव मोती और विज अब किसीको कागज आपना हो तो राते में पत्यमिलम ख्यक्रा शुरू हो जया ना हम ना जायेंगे तुम देख लो नहीं मेरा ड्यूटी है हंलोट करके टैसे जाएंगे और आफिस पे लेट हो जाएगा वहां लंभी नाई मेहती है कागज बनवाना इस देशुने बिस ज जीतने जीशा है कौनको लोग पास्पोर्ट बनाया है उनको बता दीजे तो चरावन हो खुले होकर के मंच पे खड़ा आउकर के बोलते हैं परधान मंत्री को भी और ग्रीम मंत्री को कि एक जी मंत्री साहे आपका डिपार्टमेंट है बिना मिठाई खाए मिठाई खाने के लिए नाम पर पैसालिए यह किसी का पास्पोर्ट के लिए नहीं होता है होता हैं जी लिए फ्लके दलगाते हैं पासzung पॉले अब थ्ध curvature आशान भी हो गया ऐया को पामिवह बन जाता था न तो लोगों को लगता था जिस श्तती कि कागज के आधाक दें, आप लोगों से उनकी नागरिक तत्च रही है तिहाँ समें हम दिखा चाहते हैं हम दिखाना चाहते हैं अपनी डिगडी। सर्कार बता है Php Nokko देने के लिए हैं आप कागज देखने के लिए नहीं तयार है कि इस देश में एक साल में पांच लाख से जादा इंजिनियर पैदा होते हैं पॉल्टेकनिक वाला को हम गिन भी नहीं नहीं और आई टी आई को तो छोड़ भी पांच लाख बीटेक इंजिनियर होता है नोकड़ी कितनी होती है देड़ लाख उसमें से भी अभी अभी अख़वार में ख़बर आई है कि 16 लाख जॉब कम हो गए नहीं तो हम पाईदान पे से ऐसे फिसल रहे हैं जैसे बर्फ पे स्केटिंग कर रहे हैं अभी डेमोक्राशी के पाईदान में भी दस पाईदान नीचे ससल पिछले हैं तो आपको बस नौकरी देने के लिए नहीं है आपके पास इसका जवाब नहीं है कि किसान एक तरफ आत्मत्या करना है और दूसरी तरफ जो हम लोग हैं वो 200 रुपे किलो प्याज खरीक रहे तो आपको इसा होता कि किसान अगर 200 रुपे किलो प्याज भी ललेता आप अगेर से आत्मत्या कर लेता है तो किसान के धाजे समने मर्सडीज लगा होता है वो भी जो है विजयारूपानी की तरहुचा और चाटर बले घरीद लेता है आपको नहीं हृआज से आपके और हम लोग प्याद जो है 200 रुपे की लोपी इस सवार का जबाब को देगा तो आप जो है इस भहस में परे रहिए कि मुर्गी आया की अंडा आपको यह समझ में तहीं आएगा कि NPR पहले होगा कि NRC मुर्गी अंडे के वहस में लगे रहिए यह भूल जाएगा कि रिजर्व बैंक से सरकार ने सरकार चलाने के लिए फिर से 45 रचार करोण दिया रिजर्व पैसे में से और तर्द क्या देते हैं वाजबा के समर्खत सरक सरकार का पैशा है उसका मन है निकाल है इस देश में नीम कानून ले करके, पॉंच जिलियन का बादा करके, GDP को पॉंच परसें को पहुचाएंगे। बहस क्या हो रहा है ? कि आच बचाओ CEEA नाग्रिक्ता देने के लिए है कि नाग्रिक्ता लेने के लिए ? यह इई बहस बोरा है ना ? सिंपल वाद समझ लीजिए मुख उद्देश इस देश में नागरिक्ता कानून जो लाया गया है वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए है ताकि हिंदूों को ये बताया जा सके कि आप चिंदा मत कीजिए इमिया जी को जो है ठीच करने के लिए लाया गया है ये अखिक ये हकित क्या है हकिकत ये है क्या खिकत चुछीरिएола असाम में हुआ तो 16Sta कलो रुपया हँ पूरे देश में यहादी होगा तो 27 bandwidth कलो रुपया खर्च होगा और जो नाम बहार पार गवा है। उसमें मुसल्मान से जादा हिंदूों का नाम पार हुआ है. और किस अधार पे बाहर गवा है, तो डॉक्यूमेंट में इसपेली की गलती के अधार के लोगं का सब्सक्राइब है। हम यह नहीं भी बूम करेगी लोग वहां काम करने के लिए यहां के मुसल्मान जाएंगे अरब की नौतरी करने के लिए अरब का सेख नहीं आएगा यहां पर जूस बेचने के लिए तो तेल बेच रहा है उसके पास तेल का कुआ है वो आपके धरंतला बस स्टेंड पे जो है नारंगी का जूस्थ नहीं बिचने के लिए और यह समझने की बात है यह समझने की बात है कि बिहार के मजडूर जाते हैं पंजाब में धान काटने के लिए पंजाब में आज multiply कि लोग नहीं या थे Tam अब देखिए दो जितना हमारे देष का निता है उसका बाल कोच्चा देश में रहता है, का रहता है कनाडा में? अक्षे हैं अच्छे कुमार कहां का नाघरिक है? कनादा का? भारत में रहकर गे हम लोग को ग्यान दे रहे हैं, रासवार पढ़ा रहे हैं अब खुद नाखरि और हम लोग इसमें पड़े हुए हैं दिक्कत यह है कि यह बात समझते हुए भी इसको तोड़ा पैसे जाए है सबसे ज़रूरी बात लिजीत रुखता जी को हम लोग याद कर रहे हैं लिफ्ट पार्टी में एक स्टेगिलेशन है और ये बात हमारी पार्टी के जैनल सेगरेटरी दी राजा जब विवुस राए गए थे तो लोंने कहा कि स्वास्या यह है आपको दिखाए है और एक खास उम्र के लोग आपको लिनी बिखाए है इसको अगर हम तोरना चाहते हैं तो जैसे हम लोग इनुवस्टीज के आंदोलन की प्रसंसा में अपनी बात रख रहे हैं उसको थोड़ा अपने विवहार मिलने आ है और आपको हम बढ़ाई देना चाहते हैं कि बंगाल से एक लड़की ने जेडियू में एक शांदार काम किया है उसको बंगाल का चिप्रा बनाइए उसको आगे कीजिए जैसे इनुवस्टी लग रही है उसी तरीके से यह लड़ाई फेक्टरियों में भी हो खेतों में भी हो खलिहानों में भी हो तब जाकर कि इस लड़ाई को हम जीत सकते हैं तब जाकर हम अपने संभीधान को बचा सकते हैं और संभीधान को बचाने की लड़ाई इसलिए जलूरी है कि हमको यह फिर से स्वतंत्रता आंधोरन के दौर में पहुचा दिए यह वैसा ही बेवार कर रहे हैं जैसा बेवार अंग्रेज हमार दायर आता हमित साकर कोई ऑफिसर आता और गोली चलाना शुरू कर देता दौर बदल गया है आपके हाथ में मोबाइल है गोली मारने के लिए आएगा तो आप वीडियो बनाने जीए वीडियो लेकर के फटा-फट जो है आप सेंड कर दीजेगा फेस्बूर पे अपलोड क दीजेगा तो सरकार्ट जो हैं दुनिया के सामने यह कैसे दिखा पायागी कि नैंने भाई हम तो लोगतंत्र के दुनिया के सबसे ने लोगतंत्र के 350 सीट लेकर के बहुमत की सरकार चला तो मुंह काला हो जाएगा कालिक पोती जाएगी ना तो उससे पचने के लिए एका इन्होंने गुलेट की जगाच सुना झुली और बुली के से करते हैं बिना किसी सबूत के बिना किसी बात के जिसको मां करें उसको मुं उठा गरकें इंटीनेशनल मतं जो अमिर्ट सेंथ इस धेश को गौरवानित होने का मुझा दिये नॉबल दिलवाय हुआ उनको यह लो गिदे की rac bored merchant यह तुशार गो representing ले हैं एक से एक शिविलमी हस्तियां जिनोंने वहतरीं फिल्में बनाई बनाई जिनोंने भारत के समाज को आगे बहाने अपनी हमिका निवाई इसको यह लोग आजपकर सिर्फ शर्पमपे लिंचिंग नहीं करते हैं दिजिटल लिंचिंग करते हैं, ओनलाइन लिंचिंग करते हैं, रेप थ्रेट्स देते हैं, घ्रालियां देते हैं, बुली करते हैं, और बुली सिर्फ आपके फेस्बुक वाल पे आगर के नहीं करते हैं, आपके ओफिस में आपके बुली करते हैं, बस में आपको बुली करे इस्कूल का वॉटशेप ग्रूप है, उसमें आपको वूली करेंगे, जो फैमली ग्रूप है, उसमें बूली करेंगे, अगर आप विदेश में ढहते हैं, तो वहाँ जो भार्तियों का एसोचिय kaf समे आपको वूली करेंगे, यह एक नया पैटरन है, तो मैं आप लोगों को बस एक बात व्याद दिला करके अपनी बात खर्म कर देंगा। आज सुभास चंद्रबोष को आप लोग याद कर रहे हैं। सुभास चंद्रबोष ने जो फौज बनाई थी जिसका नाम था आजाभ हिंद फौज। आजाभ हिंद फौज का एक मश्रूल नारा है जैहिन जिसकी चर्चा सलेम साहब कर रहे थे। एक किताब लिखी गई है दे लिजेंड आफ हैदराबाद एन अनेकडोट्स। उस किताब में एक इंजीनियर की चर्चा है जिसका नाम है जैनुल आवटीम। वो उस वक्त जर्मनी में इंजीनियर थे और सुवास्चंद्र बोष के पर्सनल सेपरेटरी थे और इंटर्परेटर भी थे तो उन्होंने सुवास्चंद्र बोष को कहा गया वादल सुवास्चंदर बोस्त ने उनको कह कि एक नारा गना तो जैनुल आपदीन ने यह नारा कोई किया था जाहिंद आप तुछे बताइए आज आप सुवास्चंदर बोस्त के जाह करें आज गोस्त आज गोसित तो क्या जैनुल आपदीन के साथ खड़ा हो करके NPR, NRC, C जैनुल आपदीन के इस डर के महवर में उनका हाथ पकरकर के उनके कंजे पे हाथ पकरकर के उनके साथ खड़ा होते कि नहीं होते हैं। याद रखेगा, सच के साथ खड़ा मनम मुष्किन होता है। सच बोलने पे लोगों को अपनी जान गवाने पर दी है। लेकिन सच बोलने का खड़ा को उखाना पड़ता है। कौपर निकस ने वो खड़ा उठाया था। और कौपर निकस ने कहा कि पिर्थवी चप्ती नहीं है। गोल है। सूरत पिर्थवी का चक्कर नहीं लगाता है। पिर्थवी सूरत का चक्कर मिलाता है। सच बोणना होता है। हो सकता है कि आप इस वक्षा में कम हो, लेकिन आने वाला समाज, आने वाला इतिहास आपको ही सही मनेगा इस बात को यार रखिएगा, क्योंकि ये कानून बिश खिरोधी है, समिध्मा गिरोधी है, इस कामीन के खिलाफ हमका कुई आवाज को भुलंद करना चाहेंगे। और रही बात मोदी की प्रसनलिटी करना है। एक जो है हमारे पत्रकार मित्रा आगर के भी पूछे, बोले कि मोदीजी से तुमको क्या दिक्कत रहा है। तुमको कोई दिक्कत रहा है। बोले नहीं तो हमे से मोदीजी के खिलाफ हैं लोटे रहा है। नहीं कि देश के लोगों का पैसा अपने दुस्तों के संदे बीटा रहे हैं और दिक्कत ये है कि वो ये काम इतना बहतरी तरीके से करते हैं कि लोग उसको सवाल नहीं बना पाते हैं तो बहुत तुमको मुदी जी में जाएगे और क्या पूछो रहे हैं मुदी जी बताईए आप इतना अच्छा अभिनाय करना सीखे किसा आप जूठी वेसर बोलते हैं जिसा सच लगता है किसे बोलते हैं हमने कहा कि तुम अगर डिल दे दिये हो मुझे को दिक्कत नहीं है और जब आप किसी को अपना डिल दे देते हैं तुसको कोई कुछ कहता है तो बुरा लोगता है आपके गल्फरंड को कुछ कह देगा तो बुरा नहीं लगता है आपके बॉइफ्रंड को कुछ कह देगा तो बुरा नहीं लगता है आपके माबाद को कोई कह देगा तो बुरा नहीं लगता है है कि देश में जो हार है यह कैसे सही है डेश चल की साधार तरह है देश संभिधान के अनुशाल ही देश में अगर देश में लोक्तंत्र नहीं होता, तो क्या चाय बेचने वाला देश का पजन्मंत्री बढ़ता है? तो जिस सीरही पे चंकर के आये हैं, उसी सीरही को सवचने हैं. है, तो दफ्ताली दाज कर दितात हैं, तो जिस दाज करो उसी को काट रहा है. ये लोकतंत्रिक रेश्व और इस लोकतंत्रिक देश को चलाने के लिए जो हमारे पास गाइदिंग प्रिंस्पल है वो हमारा देश का इसलिए हम थोड़ा रस्या और चाइना और नौर्थ कोडिया इस अब चक्कर होने ही लगाते हैं बहुत कुछ है और घृत में कबीड है नानक है भारत में चारवाख की पड़ा कि भारत में भारत की सहस्याओं से जूजने के लिए परियाप्त फिलोसोफी और थॉट्स मौझूद है। किसो भी पराती है। कभी कहते हैं। कभी कहते हैं। पाथर पुझे हरी मिले तो मैं पुझूं पहा। तो लोगों का रहां कि अच्छा। इंदू के खिलाब बोल रहे हैं। तो तुरंत एक चीज़ और बोली। कंकर पाथर चाही के माजित लियो बनाए। तापर मुल्ला बांग दे वहरो भयो खदाए। खपीर भी इसी देश में हैं। नानग भी इसी देश में हैं। और वो जो आपके यहां बंगाल में बावल गाने की पड़ंपड़ा है। तो उस पड़ंपड़ा में जो वह एक फिरंगी था। जिस फिरंगी उसको को फिल्म भी बनी है। उसको पुछा कि बताव क्रिश्न को मानते हो कि क्राइस्ट को मानते हो। तो उस पिरंगी ने क्या कहा। प्रमी ने कहा कि कृष्ण ही क्राइस्ट है अब बताव क्या करें यह हिंदुस्तान की पड़ंपड़ा है हिंदुस्तान में कभी किसी भी इंसान के साथ अगर जन्म के आरहार पर पहचान के आरहार कर कोई भेद्वाव किया जाएगा तो हम संभिधान की कसम खाते हैं यह हम अगर तुम पूलामी पसंद है तुम गुठामी और चाप-लूशी पसंद है तो तुम गुलामी और चाप-लूशी करो हम आजादी को पसंद करने वाले लोग हैं हर मोड पे, हर मुकाम पे हम आजादी की आवाज को बुलश बने हैं हम तुमको यह बता देना चाहते हैं कि अगर तुम अंग्रेजों के रास्ते पे चल कर जिवाइड और रूल की पॉलिसी अपना रहे हो गर तुम अंग्रेज बनने के लिए तयार हो तो हम सुभास चल्डर बोश बनने को बनने हैं शुक्रिया, विवाज भिवावाद, जो बहुत है